हेलो बच्चों, दिस इज एजे और आपकी डिमांड के बीच में लेकर के आ चुका हूं कि CBSE मार्किंग कैसे करती है चैप्टर वाइज। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि class 10th की फिजिक्स की जो मार्किंग होती है वो किस प्रकार होती है। प्री बोर्ड आपके बिल्कुल चल रहे हैं अभी और BOARD EXAM बहुत पास में है, तो अभी आपको जानने की ज़रूरत है कि हमें चैप्टर वाइज कितने कितने मार्क्स नंबर मिलने वाले हैं। तो हम लोग फिजिक्स की बात करने वाले हैं। फिजिक्स का जो हमारा पहला यूनिट है उसका नाम है नेचुरल फिनोमिना। नेचुरल फिनोमिना जो यूनिट है उससे 12 मार्क्स का एग्जाम में आपको पूछा जाएगा। इसमें दो चैप्टर डिवाइड किए गए हैं। पहला चैप्टर जो है हमारा वो लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन है और इसी में जो दूसरा चैप्टर है वो है human eye and colourful world. इन दोनों चैप्टर्स में जो मार्किंग है वो मिलाकर के 12 मार्क्स की है और लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन में 8 टू 10 मार्क्स का लगभग में पूछा जाएगा। और इसमें आपको न्यूमेरिकल्स भी देखने को मिलेंगे। न्यूमेरिकल्स के साथ साथ आपको क्या मिलेंगे, थ्योरिकल क्वेश्चंस भी मिलेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन आपको ज्यादातर इसी पार्ट से देखने को मिलेंगे। और जो human eye and colourful world है इसमें से आपको 3 टू 4 मार्क्स का देखने को मिलने वाला है। और इसमें आपको पूछा जाएगा डिफेक्ट ऑफ विजन और उनकी करेक्शन और प्रिज्म के बारे में, ये सब आपको यहाँ पर पूछा जाएगा। फिर हम अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। जो दूसरा यूनिट है हमारा उसका नाम है इफेक्ट ऑफ करंट। करंट का क्या प्रभाव है। तो ये जो पूरा यूनिट है ये 13 मार्क्स में डिवाइड है और इसमें भी दो चैप्टर हैं, इलेक्ट्रिसिटी और जो दूसरा चैप्टर वो है magnetic effect of electric current. तो जो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है उसमें 8 टू 10 मार्क्स का पूछा जाएगा। इसमें आपको न्यूमेरिकल्स देखने को मिलेंगे और थ्योरिकल पार्ट भी मिलेगा। और जो दूसरा चैप्टर है इसमें आपको न्यूमेरिकल्स 1 या 2 मार्क्स में देखने को मिल सकते हैं, लेकिन इससे थ्योरिकल पार्ट आपको ज्यादा मिलेगा जो 3 टू 5 मार्क्स का आएगा और यहाँ पर 8 टू 10 मार्क्स का आएगा। तो आपके प्री बोर्ड चल रहे हैं तो आपको अभी यहाँ पर बिल्कुल तेजी से रिवीजन करने की जरूरत है और SAMPLE PAPER सॉल्व करने की जरूरत है। उसके लिए जो है हम आपके लिए डेली शाम 7:30 बजे लाइव आ रहे हैं, SAMPLE PAPER सॉल्व कर रहे हैं डेली शाम 7:30 बजे और उसी के साथ मेंटी क्विज भी कर रहे हैं ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को क्या कर पाएँ, बहुत तेजी से कर पाएँ, ताकि आपका माइंड जो है पेपर के एग्जाम के लेवल के लिए क्या हो जाए, बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। तो मिलता हूं अगली ऐसी ही काम की वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए।